अस्सलाम वालेकुम, welcome back to new vlog. तो आज मैं बना रही हूँ ज़बरदस्ती dhabastyle mutton karahi। तो यहाँ पे मैंने मीट ले लिया है mutton का, एक केजी के करीब है। तो इसके लिए कुछ चीज़ें हैं हमें ग्राइंड करनी है जिसमें कि शामिल है। थोड़ा सा मैंने लहसुन ले लिया है यहाँ पे, और ये थोड़ा सा मैंने एक पीस अदरक का ले लिया था, इसको भी मैंने कट कर लिया है तीन पीसेस में। और ये मैंने चार हरी मिर्चें ले लिए हैं। तो इन सबको हम एक साथ ही ग्राइंड कर लेंगे और ग्राइंड करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि इसको क्या करना है। तो यहाँ मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें मैं हाफ़ कप के करीब ऑयल डाल दूँगी। आप ने अगर घी में बनाना हो तो आप घी भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने ऑयल लिया है। तो इसके अंदर मैंने mutton ऐड कर दिया है ऑयल के अंदर। तो कढ़ाई में ना मट ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही होता है। अब ये मैंने mutton डाल दिया है इसके अंदर। अब मैं वन टीस्पून इसमें नमक डाल दूँगी और नमक के साथ ना mutton को ऑयल में फ्राई करूँगी ताकि जो इसकी स्मेल वगैरह है वो ख़त्म हो जाए, उसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाए mutton का। तो वन के जी में वन टीस्पून ही सॉल्ट बिल्कुल इनफ रहता है। इससे ज़्यादा अगर आप लोगों ने डालना हो तो आप लोग डाल सकते हैं। मैंने वन टीस्पून ही लिया है और वो इनफ होता है बिल्कुल ना। तो यहाँ mutton का कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसके अंदर वो जो मैंने लहसुन, अदरक और ग्रीन चिली को मैंने ग्राइंड करा था, ये इसके अंदर मैं शामिल कर दूँगी और इसके साथ भी थोड़ा सा भून लूँगी ताकि लहसुन अदरक की भी स्मेल ख़त्म हो जाए और एक अच्छी सी खुशबू ना इसमें गोश्त में आ जाए। तो यहाँ मैंने गोश्त को लहसुन, अदरक और ग्रीन चिली के साथ भून लिया है और ये मैंने पाँच टमाटर ले लिए हैं, तो इनको मैंने कट कर लिया है। तो टमाटर थोड़े ज़्यादा ही जाते हैं क्योंकि वन के जी गोश्त है तो आधा किलो तो टमाटर इसमें डलेंगे, आप थोड़े ज़्यादा भी ले सकते हैं। तो मैंने ये टमाटर इसके अंदर शामिल कर दिए हैं। तो टमाटर से ही इसकी ग्रेवी बनेगी, इसमें प्याज वगैरह नहीं डलेगी, तो टमाटर से ही ग्रेवी बनाएंगे। यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी इसके अंदर शामिल कर दिया है। इसको तकरीबन एक घंटा तो लगेगा गोश्त को गलने के लिए। तो जब तक के लिए इसको कवर करके हम छोड़ देंगे जब तक के मीट नाइन्टी नाइन्टी फाइव तक गल ना जाए। तो ये देखें तकरीबन एक घंटा हो गया है इसको पकते पकते। बीच में मैंने चेक भी किया था तो तकरीबन गोश्त गल चुका है नाइन्टी फाइव परसेंट तक। तो इसका ये पानी भी खुश्क हो गया है, टमाटर भी मैश हो चुके हैं। तो इसके अंदर हम मैं वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर शामिल करूँगी। आप थोड़ा ज़्यादा खानी हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और ये मेरे पास वन टीस्पून ही ज़ीरा है क्रश्ड हुआ हुआ, इसको मैंने पाउडर नहीं बनाया हुआ, क्रश्ड है, तो ये भी मैं इसके अंदर शामिल कर दूँगी। और यहाँ पे वन टीस्पून ही धनिया है मेरे पास, इसको भी मैंने क्रश करा हुआ है, तो ये भी हम इसके अंदर शामिल कर देंगे। और इन मसालों को ना थोड़ा सा भून लेंगे मीट के साथ।
तो ये धनिया और ये ज़ीरा जो होता है ना, ये खुशबू वाले आइटम होते हैं, खुशबू वाले मसाले होते हैं तो इसको लास्ट में ही डाला जाता है। और यहाँ पे मैं गोश्त चेक करा रही हूँ, आपको गल चुका है बहुत अच्छी तरीके से। और ये वन टीस्पून ही काली मिर्च पाउडर है मेरे पास, ये भी मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है। और अब मैं इसके अंदर हाफ़ कप के करीब दही शामिल कर दूँगी। इसको मैंने बीट कर लिया था दही को ताकि इसमें कोई लम्स ना रहें। और अब ये दही भी पानी छोड़ेगी तो इसको थोड़ा सा पकने देते हैं ताकि दही का भी पानी खुश्क हो जाए। तो यहाँ पे भाई दही का पानी खुश्क हो चुका है, ऑयल ऊपर आ चुका है। तो ये अदरक मेरे पास जूलन कटी कटी हुई है तो ये मैं इसके अंदर थोड़ी सी शामिल कर दूँगी। दो तीन हरी मिर्चें हैं, इनको भी मैं साबुत ही शामिल कर दूँगी। और ये थोड़ा सा हरा धनिया है, इसको भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। और थोड़ा सा बिल्कुल स्लो आँच करके ना इसे दम पे रख दूँगी ताकि इन सब की खुशबू इसमें खाने में शामिल हो जाए। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, कढ़ाई हमारी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अब इसको डिश आउट करेंगे और ये ग्रेवी वाली बनती है, खुश्क नहीं बनती है तो आप ट्राई ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।